साथियों, पिछले कई साल से वेदास शहर में सिर्फ हमारा स्पीड नेटवर्क है, यहां हमारी मनोपली है, लेकिन अब मेगा नेटवर्क नाम की कमपनी आ गई है, उनके आने से हमारा बिजनिस आधा हो जाएगा, देखो आधा भी हो सकता है और पूरा खत्म भी हो सकता है, वो लोग हमसे ज्यादा अच्छे टेकनोलोजी लेकर आ रहे हैं, हमें उनको यहां बिजनिस शुरू करने से पहले ही खत्म करना होगा, लेकिन कैसे सर, कैसे, हाव केन वी स्टॉप देम, एक आदमी है, जो यह काम कर सकता है, उसका नाम है, चंपक जामा, अलो एवरिवन, नमस्कार, मेरा नाम है चंपक जामा, मैं नेटवर्क से लेकर इंसान की सांसे तक जाम कर सकता हूँ, ये एक हफते तक हमारे ही नेटवर्क को जाम करके लोगों को परिशान कर दे, और उसका इल्जाम आएगा मेगा नेटवर्क वालों पर, और फिर वो सब जेल जाएंगे, वो लोग ये सुचेंगे कि मेगा नेटवर्क वाले अपना नया बिजनिस जमाने के लिए हमारे नेटवर्क को जाम कर रहे हैं, एक्सिलेंट प्लान, वाव, उनका खेल शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाएगा, एलो, एलो स्वामी जी, can you hear me, एलो मिस्टर स्वामी, हलो, हाँ, सुन रहे हैं न, अच्छा, जल्दी-जल्दी सुनिये, इससे पहले की नेटवर्क चला जाए, 10 किलो शक्कर, 100 ग्राम हरी मेच, 10 किलो चावल और आदा किलो नमग, 10 किलो क्या, हेलो, हेलो, शक्कर, मिर्ची, नमग, चावल, ओके, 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 ओ, ओ, हाँ, बेन सिंग, जल्दी ये सामान पक्रो, यह लो भागवान अपना सामान. लेकिन मेरी समझ में ये नहीं आ रहा, तुमने दस किलो हरी मिर्च क्यों मंगाई? और ये आटा सिर्फ सौ ग्राम? क्या? तुम दस किलो मिर्ची ले आए? और आटा सौ ग्राम? ओहो, थोड़ा दिमाग ही इस्तिबाल कर लेते हैं. इतनी मिर्च क्या करूंगी? बाकी सावान तो ठीक लाए हो ना? एकदम ठीक. दस किलो नमक और आधा किलो शक्क्र. दस किलो नमक? ओहो! मैं क्या करूं? जैसा सुनाई दिया वैसा ही लाया. इस नेटवर्क जाम की भाज़ा से सब गलबल हो रहा है. किसी को कुछ सुनाई नहीं पड़ रहा है. नेटवर्क जाम है. दिमाग तो जाम नहीं. सोचना तो था कि मैं 10 किलो मिर्ची और 10 किलो नमक का मैं क्या गरूंगी? गुद मॉर्निंग, नानी. गुद मॉर्निंग, नाना जी. क्या गुद मॉर्निंग, एक तो नेटवर्क जाम है. उपर से नाना जी 10 किलो मिर्ची लेकर आ गए है. वेताज सिटी में मॉबाइल नेटवर्क पूरी तरह से जाम हो चुके है. लोगों का आपस में कोंटेक्ट करना मुश्किल हो रहा है. नेटवर्क पाने के लिए, लोग अलग-अलग तरीके अपना रहे हैं. वेताज शहर में अब तक सिर्फ स्पीड नेटवर्क ही था, जो पूरी तरह फेल हो रहा है. इसी वज़ा से वेताज शहर में नई मुबाइल कंपनी मेगा नेटवर्क आई है. और लोग अब स्पीड मुबाइल्स को छोड़ छोड़ के मेगा नेटवर्क के लिए लाइन लगा के खड़े हैं. ये देशिए. स्पीड मोबाइल्स के सारे टावल्स एक साथ कैसे फेल हो रहे हैं. तुमारे नाना जी दस किलो हरे मिर्च लिया है. अब पूरे सार मिर्च ही खाना. पूरे शेहर में एक साथ नेटवर्क जैम कैसे हो रहा है? लगते हैं, एलियन्स वेदा शेहर को टेक ओवर करने वाले हैं. वो ही पूरा नेटवर्क एक साथ जैम कर सकते हैं. युडी को तो सोते जागते एलियन्स ही दिखते हैं. मोबाइल ट्यावल्स में बड़ा फॉल् प्राब्लिम हो रही है. एक बार मेरी गाव में पूरा नेटवर्क चला गया था. फिर क्या था? मैं उनके नेटवर्क टावर पे अपनी जान की परवा किये बिना चड़ गया. और उपर जाकर एक वायर का कनेक्शन टाइट कर दिया. सब ठीक हो गया. पूरे गाव में मेर की जयजय कार होने लगी. सी, उधर कुछ लोग टावर पर रिपेरिंग कर रहे हैं. लगता है अप नेटवर्क प्राब्लम सॉल हो जाएगी. पर जितना यहां से दिख रहा है, इन लोगों के जाकेट और वैन पर तो M का लोगो है. और ये टावर तो पीड नेटवर्क का ह एम मेंस मेगा नेटवर्क. ये तो वही नई मोबाइल नेटवर्क कमपनी है जिसका प्रमोशन पूरे सिटी में चल रहा है. मैं वहां जाकर चेक करता हूँ. एलो अंकल, आप तो मेगा नेटवर्क के हो, तो इस स्पीड नेटवर्क के जावर पर क्या कर रहे हो? ए तुम्हे क्या मतलब, तुम जाओ यहां से. तुम उड कैसे रहे हो? वो मैं बाद न बताऊंगा. पहले आप बताओ, आप स्पीड नेटवर्क की टावर्स में क्या कर रहे हो? ए बच्चो, तुम जाओ अपना काम करो, परना अच्छा नहीं होगा. बच्चा ने ही कहना, अंकल. शिवा, शिवा नाम है मेरा. ऐसा लगता है, जिससे आप लोग ही स्पीड नेटवर्क की टावर्स में गड़बड़ी करके उनका नेटवर्क जैम कर रहे हो, ताकि आपके नेटवर्क कनेक्शन ज्यादा भिकें. ये बच्चा कुछ जादा ही होश्यार है. पकड़ो इसे, साथ ले चलो. लटके रहने तो इसा है, हम अपना काम करके निकल जाते हैं. 잡िप़े शिपही के बोस सוכब जातर में शिप़चा करो वह सबता ताहु हुआ अप्रिपही क्य ra करके दो अवर्क के लाएवश्क के लाएवर्क बहें, बहें थे होंग्रेंवर्क को बहेंuriaाँ लट्डू सिंग जी को बताना होगा हलो लट्डू सिंग जी चम्पक जामा नेटवर्क से लेकर इंसान की संसे तक जाम कर सकता है और तुम लोगों को एक बच्चे ने जाम कर दिया अच्छा है बहुत अच्छा है चम्पक बॉस वो बच्चा नहीं है वो अकेले ही 10-20 बड़ों के बराबर है डोंट वारी उसकी चिंता छोड़ दो चम्पक जामा नेटवर्क से लेकर इंसान की संसे तक जाम कर सकता है फिक्र कि कोई बात नहीं हमारा प्लान फेल नहीं होगा अब होगा ब्लास्ट हर मोबाइल में ब्लास्ट ऐसा वारस नेटवर्क से भेजूगा कि सब के फोन ब्लास्ट हों गया हाहाहाहा किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा कि ये हो क्या रहा क्या आपका फोन भी ब्लास्ट हुआ है अधर भी फोन ब्लास्ट हाहाहा हाँ भाई मैं कुछ करता हूँ तेज बोलिये तेज बोलिये कुछ सुनाई नहीं दिया हाहा आप पुलिस टेशन आजाए सब सुनाई देगा अयो लड्या सिंग जी कुछ करिया पूरे शेयर में लोगों के फोन ब्लास्ट हो रही है बड़ी पापा ये देखो हम लोगों का पेस बड़ी पोन पे बात करते हैं ब्लास्ट हो जाता है नहीं क्या मजा कर रहे हो भला फोन भी बात करते हुए ब्लास्ट होते हैं क्या हैलो इंस्पेक्टर लड्डू सिंग स्पीकिंग बोलो अरे भाई कौन है जम्पक जैमर क्या जम्पक जैमर क्या कहा अरे साफ बोलो आवाज नहीं आ रही है लड्डू सिंग जी मैं नेटवर्क से लेकर इंसान की सांसे तक जाम करता हूँ बूम बूम का मतलब क्या ये बूम आया बीच में काई गुसे जारे हूँ अम लोग तुमसे पाईले से काड़े ये जयने दो भाई मैं वड़ी बबाबा मैवे कुछ नहीं वड़ी अम लोग पाईले से लाइन में आए ये लड्डू सिंग जी किदड़े बुलावने बुलावने बाई आँखो में चश्मा लगाके देखो ये थका हारा किसमत का मारा तुम्हारा लड्डू सिंग है पेचारा तुम जो भी हो लाइन में खड़े हो जाओ बुलावने अरे रुक्या लड्डू सिंगा छाड़ दा आयायाया तो लड्डू सिंग जीया है अम लोगों ने क्या किया बॉस वो लड़का है शिवा सॉलिड फाइटर है बॉस सॉलिड बोले तो एकदम सॉलिड सॉलिड को लिक्विट करना मुझे आता है फिलहाल हमें शिवा से ज्यादा अपने प्लैन पे काम करना है ध्यान भटकाने की जरूरत नहीं उसका पीछा करो और सुनो वो क्या कह रहे है चलो लेवा हम सब मेगा नेटवरक वालों के ऑफिस चलते हैं और रिड्डू सेंग जी को भी ख़बर कर देते हैं हाहाहा मेगा नेटवरक का दी एंड शुरू हो गया यह पच्चा ही उन्हें जील भिजवाएगा और फिर इस शहर में स्पीड नेटवरक ही रह जाएगा और मुझे मिलेंगे पांच करोड रुपए सिर्फ इतने चोटे से काम के लिए हाहाहा डियर बोर्ड मेंबर्स आपको जानके खुशी होगी कि हमारे नेटवरक की डिमांड दिन बढ़ती जा रही है लोग लंबी लंबी लाइन लगाके हमारा कनेक्शन ले रहे है सुरा है आजकल स्पीड नेटवरक बुरी तरह जाम पड़ा है और पूरा शहर परिशान है येस येस ये तो हमारे लिए खुशी की बात है अब इस शहर में हमारा ही नेटवरक होगा स्पीड नेटवरक जाम नहीं है जाम करवाया गया है ताकि आपके नेटवरक के कनेक्शन लोग लें किसने कराया है ऐसा काम कौन कर सकता है आपने ही कराया है, और कौन करायेगा, आपके आदमी स्पीड नेटवर्क की मोबाइल पर जाकर गड़ड़ी करते हैं, ताकि वो जाम हो जाए, यू आर अंडर अरेस्ट हे हे, अब तुम लोग कौन हो, क्या हो रहा है यहाँ? सर, हम आपके गाट से हैं, यह बच्चों, तुम लोग अंदर कैसे आए? आप लोग साइड हो जाओ, हम देखते हैं इने आजाओ आज नेटवर्क को ठीक करके ही रहूंगा स्वारी बोस, इस लड़के से लड़ना मुश्किल है, स्वारी मिस्टर बातली वाला, अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए और स्पीड नेटवर्क को सैबोटाज करने के जुर में मैं आपको अरेस्ट करता हूं, यू आर अंडर अरेस्ट ये सब क्या हो रहा है, वो गार्ड्स कौन थे, किसके थे, कहां से आये, वो हमारे आदमी नहीं थे, ना ही मैंने स्पीड नेटवर्क को जैम करवाया है, सब मेरे उपर इल्जाम है, कोई तो मुझे फसा रहा है ये सब बाते अब गोट में बोला, अभी मेरे साथ पुली स्टेशन चलो, पुली स्टेशन चलो, ये प्रॉबलम तो खत्म हुई, मीधय अब अपना नेटवर्क जैम खत्म हो जाएगा पता नहीं क्यों, मुझे ऐसा लग रहा था, जैसे मिस्टर बातली वाला सच बोल रहे थे जैसे ही वो गाद्स अंदर आये, मिस्टर बातली वाला का पहला रियाक्शन था हे, तुम लोग कौन हो, हम्, इसका मतलब है, वो गाद्स उनके नहीं थे यह भी तो हो सकता है, कि स्पीड नेटवर्क अपना बिजनस बचाने के लिए, इनका नेटवर्क शिरू होने से पहले ही, बंद करवाना चाता हो। इस सब आदमे उनकी ही हो, यह स्पीड नेटवर्क वालों की जालबी तो हो सकती है न? चलो, ये बात तो स्पीड नेटवर्क के ओफिस जाके पता चलेगी, लड्डू सिंग जी को भी साथ ले चलते हैं वेल डन चंपक जैमर, तुमने अपना काम इतनी सफाई से किया है कि किसी को भी हम पर शक नहीं होगा अब इस शहर में सिर्फ हमारा ही नेटवर्क होगा सर, चंपक जैमर नेटवर्क तो क्या, इंसान की सांसे भी जैम कर सकता है चाल तो अच्छी थी, लेकिन चली नहीं, पोल खुल गई ये तो वही बच्चा है ना, और जगह पहुँच जाता है, अब ही देखता हू बच्चा नहीं कहना, अंकल, शिवा, शिवा नाम है मेरा पकड़ो उसे वहाँ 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 है है! जोू। Hands up! You are under arrest! Shiva! Shiva, thank you! Thank you very much! तुमने एक बेगुना इंसान को जेल जाने से बचा लिया! Mr. Bartley वाला बहुत खुश होंगे! एक बच्चे ने मेरी सारी प्लानिक फेल कर दी। इसने तो मेरा करियर ही जाम किर दीया!